एग्जाम हॉल में एंटर होने से पहले जिस चीज का एग्जाम है उसे लेकर हमारे मन में कुछ प्रतिक्रियाएं होती हैं, कुछ प्रॉमिसेस खुद से की होती हैं, कुछ उम्मीदें होती हैं। मान लीजिए कोई सब्जेक्ट है जिसको हम बहुत पसंद करते हैं, हमने सोचा था इस एग्जाम में तो मैं बहुत सारे नंबर लेकर आऊंगा, खूब अच्छे मार्क्स लेकर आऊंगा, या फिर किसी ने सोचा इस पेपर में तो एग्जेम्पशन मैं लेकर ही आऊंगा, उससे कम तो मुझे कुछ भी गवारा नहीं है। लेकिन इट मे हैपन, जैसे ही एग्जाम हॉल में गए, क्वेश्चन पेपर हमारे सामने आया और हमारी उम्मीदों पर पानी फिर गया, क्योंकि क्वेश्चन पेपर बहुत मुश्किल था, या फिर जो चैप्टर मैंने छोड़े थे उन्हीं चैप्टर में से कुछ आ गया, या फिर चैप्टर तो मैंने सारे किए थे लेकिन कुछ कॉन्सेप्ट छोड़े थे वो कॉन्सेप्ट आ गए, या फिर मैंने चैप्टर भी किए थे कॉन्सेप्ट भी किए थे, कहीं से कुछ ऐसा इंस्टीट्यूट ने डाल दिया जिसकी नॉलेज ही मुझे नहीं है, मॉड्यूल में भी नहीं है, ऐसा कुछ आ गया। और ऐसा कोई दो चार नंबर का नहीं आया, कुछ ऐसे एक दो क्वेश्चन बीस बीस नंबर के दो प्रश्न हमें ऐसे दिखने लगे, तीन दिखने लगे लेट से। और वही मोमेंट होती है कि हम उस सिचुएशन में कैसे रिएक्ट करते हैं। What action do we take at that point of time, and that decides our fate in that particular paper, in that attempt, in our journey of becoming a chartered accountant. परिस्थितियां बहुत बार विपरीत होंगी, कई बार हमें पहले से पता होगा, कई बार पहले से पता नहीं होगा, लेकिन एक असली योद्धा वो है जो किसी भी परिस्थिति में डटकर सामना करे। बहुत बार हमने स्टूडेंट्स को इसी वजह से गिरते हुए देखा है कि सर मैंने तो उम्मीद ही छोड़ दी थी, जैसे क्वेश्चन पेपर मेरे सामने आया मुझे पता चल गया इस पेपर में तो मैं कुछ भी नहीं कर पाऊंगा, और मैंने एक या दो क्वेश्चन किया, फिर मैंने कुछ लिखा ही नहीं और मैं हाफ टाइम होने के बाद लेट से आ गया। तीन घंटे आपको दिए जाते हैं, तीन घंटे। अगर आप एग्जाम में उस तीन घंटे में भी नहीं बैठ पाए, उससे पहले ही आ गए, मतलब आपने खुद से हार मान ली। अब हम इंस्टीट्यूट को दोष नहीं दे सकते। अगर मैं कह दूं कुछ ऐसा आ गया जो आपने कभी देखा नहीं, या फिर पेपर बहुत टफ आ गया, अरे तुम्हारे लिए टफ है क्या? पूरे भारत के लिए टफ आया है। क्या सारे स्टूडेंट उठकर चल दिए? नहीं। जब क्रिकेट टीम भी उतरती है खेलने के लिए तो माइंड में बड़े सारे प्लान होते हैं, plan A, plan B, plan C, इस तरह से टारगेट देंगे। मान लो पहले बैटिंग कर रहे हैं, इतना टारगेट देंगे, इतने रन्स बनाएंगे, लेकिन जब शुरुआत की तीन चार विकेट्स गिरती हैं फिर क्या लगता है कि जो सिचुएशन है उसी में बेस्ट करके दिखाओ।
वही चीज हमारे साथ है। पहले क्या सोचा था उसे छोड़ दो, जैसे एग्जाम हॉल में गए वहां पर कोई भी विपरीत परिस्थिति हमारे सामने उत्पन्न होती है तो हमें उसी सिचुएशन के अकॉर्डिंगली उस समय पर अपने एक्शंस को करना होगा, उसी प्रकार से अपना रिएक्शन देना होगा। सोचा था 90 लाएंगे, लेकिन नहीं लग रहा 90 लाएंगे, कोई बात नहीं, 60 आ जाए, हमें दिक्कत नहीं है। सोचा था एग्जेम्पशन लाएंगे, लेकिन उस पेपर को देखकर लग नहीं रहा एग्जेम्पशन आएगी, कोई बात नहीं, 40 ले आओ, 40 तो ले आओ। सर नहीं सर, आ ही नहीं सकते। आप कौन हो कहने वाले? तुम्हारा काम है क्या पेपर चेक करना? पेपर चेक करना एग्जामिनर का काम है, तुम्हारा काम है पेपर में लिखना। और अगर सब्जेक्ट के बारे में नॉलेज रखते हो, सब्जेक्ट को एडिक्वेटली पढ़कर गए थे, तो हर बच्चा अपने अंदर यह मादा रखता है कि कम से कम 40 नंबर वो किसी भी परिस्थिति में उस एग्जाम के अंदर लेकर आएगा। तो नेवर डाई एटीट्यूड होना चाहिए। You have to finish what you started. जो स्टार्ट किया है उसे खत्म करना होगा। एग्जाम हॉल में बहाने बनाकर, चाहे वो इंटेंशनली सही हो, जेन्युइन हो, नॉट जेन्युइन, फर्क कोई नहीं पड़ता, फायदा कोई नहीं है। Nobody is interested. इंटरव्यू में आप कह रहे हैं सर उस दिन एग्जाम हॉल में ऐसा होता, पेपर टफ आ गया, इसलिए मेरे एक अटेम्प्ट ज्यादा लगे। अरे कौन सुनना चाहता है, किसी को रुचि नहीं है आपके इन एक्सक्यूजेस में, बहानों में। तो उस 3 घंटे में हमें एक योद्धा की तरह बिहेव करना है। पेपर जैसा भी आए हम 3 घंटे बैठेंगे, उसमें अपना बेस्ट शॉट देंगे और पास एटलीस्ट जरूर होकर आएंगे। This has to be the attitude in that 3 hours in the examination hall guys. Comment section में मुझे जरूर बताइएगा आपके साथ क्या कभी ऐसा हुआ है और आप इस बारे में क्या सोचते हैं। Thank you guys.